गुजरात जैसे वियापारिक लोगों का स्थान, फिर भी यहां सारे धर्म और सारे त्योहार एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, कहीं सारे त्योहार मनाई जाते हैं, और उनमें भी एक अनुखा त्योहार, मकर स्थक्रांती, जिसका धार्मीक और वेग्यानिक दोनों में अपना स्थान है, पत्योहार, जी हां, पत्योहार को काफी उस्सा से पूरे भारते मनाया जाता है, इस दिन काफी अलगलत किस्म की पतंगे आस्मान में देखने को मिलती हैं, इतना ही नहीं, भारत में प्रत्ति अंतर राष्ट्य पतंग मौसव को मनाया जाता है, आखिर क्या एहमेद है इस त्योहार की, और किस तरह से मनाया जाता है इस त्योहार, इसके बारे में आज, हम आपको बताने चाह रहे हैं, नए साल की शुरुवात होते ही, हमारे त्योहार मनाने का भी आगाज हो जाता है, जन्वरी के महिने में, तेरा तारिक को चहां उत्तर भारत में लोहडी मनाने लगते हैं, वहीं उसके अगले दिन, यानी 14 तारिक को मकर सक्रांती के रुप में मनाया जाता है, मकर सक्रांती के दिन ही, भारत्य पतंग उडाने का रिवाज हैं, इस दिन को लोग पवित्र नद्यों में स्नान करते हैं, और इस दिन दान करना काफी अच्छा मना जाता है, दान करने के बाद, लोग पतंग उडाकर इस दिन का जश्ट मनाते हैं, इतना ही नहीं, इस दिन तील और गुड को भी खाने का रिवाज है आपके मनवेभी एक सवाल आ रहा होगा आखिर ये पतंग ये मकर सक्रांटी के शरुवात कहां से हुई जीस तरह हर चीज के पीछे कोई ना कोई इतिहास जुड़ा होता है उसी तरह पतंगों को लेकर भी एक इतिहास है कहा जाता है कि करीबन अठाइसो साल पहले पतंग उडाने के शुरुवात चिन दिशने शुरू की थी जिने पतंग का आविशकार मोजी और लूबे नाम के दो व्यक्तियों ने किया था उस वक्त पतंग का इस्तमाल पचाव अभियान के लिए एक संदेश के रूप में हवा की दिवता और संचार के लिए किया जाता था लेकिन पाचविश शप्ताब्य के इस्सापुर्वा जिन उड़ेशों से पतंग का आविशकार किया गया था तो उड़ेश इस वक्त बदल से गये हैं और अब पतंगों केवल मनोरजन के रूप में इस्तमाल किया जाता है पतंगोड़ाने का ये चलन धीरे धीरे कुरी दुनिया में फैल गया और इस चमय दुनिया के कही देशों में पतंगोड़ा ही जाती है इन देशों की सुची में बारत, अमेरिका, मलेशिया और जर्मनी जेसे देशों का नाम शामिल है आज हमारे साथ एक शक्ष है जो अर कुरी करते हैं हैं एक किते 채ाल थाहां त cev 12 व्राइम', king किता किते फसी में किते हुआ होelों जातराओ यहां चारिवे क्या लुट किते युट व्राइम की जोonderश लन्न अलाइर। हैं भी हिर ल Caleb, हे भी हाईने चैनी बéisैट हैं हिर चीनडेα हैं लिवास किते ब permanence we are taking kites everywhere when we come our passion is just to have fun the only thing we did not grow up is because we are still a child and the difference between a child and a man is the cost of his kite in Denmark we have two kite festivals we have Fanner Kite Meating which is German guy that is making it I am the chairman of the Danish Kite Association. I am in repairing the Vollmery Kite Festival. It is nothing like this, but we have a beach around 7 km long, 2 km wide and we will be around 1000 kite flyers. It is the first time we are at a kite festival in India and what we have seen for now, it is a very very great place to be and we are very eager to meet a lot of kite flyers. We are from Argentina, our team is called Contraviento. We came to this festival and we are very happy because we have a big big field to fly. So we can fly our two-line kites and we have enough space to do our routines. This kind of kite needs lots of space because they are flying all sweeping. It is very hard to fly in other fields, but here in Rascot we have had the exact place. Our team is five people. Two other people are flying other kites. We fly five members doing choreography in the air. This kind of kites are called sport kites, two-line sport kites. With these two lines you can manoeuvre and do this kind of thing. So you can command everything in the air. This is for team kite flying. We do choreography in India. Well, this kind of kite is flew normally alone. And you can fly in team if you enjoy better in team. In my country there are two teams flying right now. So, are many people flying along with this kind of kite. In India too, the woman also shows the झाल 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 This story is inspired by Zero Aperture Production PvT Ltd. Zeppol is a video network dedicated to the untold, overlooked, to tell their stories. My name is Fazal. I am from International Kite Flows Association, One India Kite Team. We are from Kerala. Gujarat is the capital of Kerala. कि अंची मिыватьוא वे पर डग का का फ का स्टीछर्ब श्सकाइब इनखे दूच बीब कि दो इन है worksöm Greece कि आव यूंड़ों अप्रिला सक्ering में वस्थिस पड़ कर्ला हूं मौन सीय तरह ऑ्रामाम की का grandpa आग करते स्टीछ हिवर व्केस्ट लिए बेन फिबा किव्त तरफ दित ऑन बोले इंड जो भी जान। धंड भडोर आदि को और प्रॉड एंसर्ट नेस्ट नेस् बिग मन नेस्ट एंस नेस्ट केव्ट सर्ण केव्टेजित एंस अडर। किव्कटन अज्ट अप्डुला मालियकल I am from Kerala, I am advocate Sreejit Kumar I am a stunt kite expert here in Gujarat, very nice people and really good it's a very good experience for all of us Chant kite, flying is a very difficult one in the kite field but so many years we are practicing the stunt kite because foreigners also come here Gujarat is a very nice place kite flying our tourism inviting 50 this kite festival 50 countries were participating here I am Manish from Kerala, I am representing Kerala kite team it's a new experience in Gujarat I think a lot of people is gathered here they are very well, enjoying very well I think this is a very big festival here many people they are very personally engaged in this celebration it's a good celebration and this is the symbol of the togetherness and the unity of the humanitation is being here KAI POCHE we are one India kite team based in New Delhi the last 10 years India may Patak Udana wale may both other local training Gujarat may Delhi may Rajasthan may we have 500 members in India Gujarat is the capital of kite and all the kite members, kite lovers love to participate in Gujarat kite festival because Gujarat tourism promoting kite festival in Kerala we are very well there is a lot of people in the samudra there is a lot of people in the terrain there is a lot of people in India very much beautiful diamond kite traditional diamond kite लोगों को हर जगव में, हर ज्याज में, यूरोप, मालेशिया, चाइना में, काइट कटिंग होता है, काइट वाइटिंग होता है हर जिंदियान में, ब्रसील में भी बहुत जादा है और गुजरात में इस त्योहार को उत्रान के नाम से जाना जाता है इस त्योहार को बिशक कई नाम है, मगर इस दिन हर कोई पतंग जरूर उडाता है और पवित्र नद्यों में स्थान करता है इतना ही नहीं, बावण त्योहार को जुजरात राज्य में पतंग बाजी का मुकाबला भी रखा जाता है और लोग कही तरह की पतंगे उडाने का आनन लेते हैं कुजरात राज्य, हर साल, उतरायन या मकर सक्रांति के दिन अंतर राश्य पतंग मौसों का बड़े स्थर पे आविजन करता है इस आयोजन में खिस्था लेने के लिए भारत के दूसरे राज्य सहीद कहीं देशों के लोग आते हैं हलो सर, मेरा नाम शाबास खान है और हम उदेपुर राजस्तान से आया है हम दस साल से इंटरनेशनल काइट फेस्टिवल अटेंड कर रहा है और यह हमारी टीम है जो लेक्सिटी काइट्स क्लब के नाम से इंका नाम विजवान है यह सद्दाम है और यह जुनेद है हमने तीम ठीम बनाई हुई है जिसमें मैसेज है हमारे पास एक है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इसा नहीं है किसित राज़स्तान में इसमें है इंडियन कल्चर में बेक्लियों को पढ़ाना भी चहिए और बढ़ाना भी Bachelor एक साहती में जो अभी इंदुस्तान के अंदर शो बहुत ही ज़्यादा सभी का request है कि चाहते हैं कि बढ़ाया जाये, हम यह यह ही चाहते हैं कि हमारे मेसेस के जरीए इस चीजГ को आगया जाये और आगे follow करें सभी मिलकर तो क्या पता इसकी उपर अच्छा सा बने और इस चीज़ को रोका जा सके और काफी तरीकी के हमने काइट बना रखी है, जैसे कि सेव अर्थ की उपर है, हमारे पास लिफ्टर है, फिफ्टी टू फीट का कोब्रा है पिफ्टर है झाल झाल इस दिन पतंग बाजी का भी मुकाबला रखा जाता है जिसमें लोग बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं। इस त्योहार को मनाने के लिए हर साल लाखों की संख्या में लोग गुजरात राज्य आते हैं। वहीं गुजरात राज्य में इस दिन को लिकर खासा कारेकरम का आयोजन किया जाता है। और कई दिन पहले ही राज्य में कई तरह के कारेकरम शुरू हो जाते हैं। यहां की दुकानों में आपको कई तरह की पतंगें देखने को मिलती हैं। इस महुष्टव के दिन आस्मान फुरी तरह से रंगीन हो जाता है। इस साल भी गुजरात राज्य के अहमदाबार शहर में अंतरराश्य के पतंग महुष्टव का आयोजन आरब हो गया है। यह मौसव 6 जनुवर से शुरू होकर 14 जनुवरी तक ही देखा जा सकता है। पतंग के अलावा कई तरह के कारेकरम का ओधकाटन भी इस दौरान किया जाएगा। अहमदाबार के अलावा कुछरात के अन्न शहर जैसे सूरत, गाधी नगर और राजकोट में भी इस दियोहार को लेकर कई आयोजन किये जाते हैं। गुजरात के लावा राजस्थान, दिल्ली, महराष्ट, तामिलनाडु राज्जी में भी इस्तियोहार को मनाया जाता है दिल्ही में कई जगों पर इस दिन के लिए विश्श आयोजन किये जाते हैं जहां पर कई तरह की पतंगे आपको देखने के लिए मिलेगी इस दिन को लेकर गुजरात राज्य सरकार द्वारा खासे इंतजाम किये जाते हैं जैसे इस साल 2020 में 7 चनवरी से 14 चनवरी तक गुजरात में अलग-अलग शहरों में इसका आयोजन किया गया है जैसे 8 चनवरी को गुजरात के वड़द्रा और राजकोट में वही 9 चनवरी को केवडिया और परवंदर में और फिर 10 चनवरी को सूरत में 11 चनवरी को साबुतारा और धोल्डो 12 चनवरी को यानि कि आज ही के दिन महशाना में ये कारेकरम चालो हैं और कल यानि की 13 जन्वरी को यह प्रोग्राम होगा अहम्दाबाद और जाम कंडोरणा में और फिर मकर सक्रांती के दिन 14 जन्वरी को अहम्दाबाद में रिवन फ्रंट में इसका भाव्य आयोजन किया गया है भराज्यो की पुराणों और सास्त्रों मानने वाला देश इस दिन के दोरान से मौसम में भी बदलाव आता है और ठंड थोड़ी कम हो जाती है किसानों के लिए इस दिन का खास बात हो है इस दिन के बाद किसान अपने फसलों के कटाई करना शुरू कर देते हैं पूरे साल में कुल 12 सक्रांती आती है लेकिन जन्वरी के मैने में आने वाली इस सक्रांती को काफी शुप आना जाता है कहा जाता है इस दिन सूर्य की उत्राण की गति प्राहरण करते हैं उत्रायन का मतलब सूरज पूर्व से उत्तर की और गमन करते हैं और इस गमन के दवरान सूरज की किरणों को अच्छा माना जाता है। पतंग बनाने से लेकर पतंग बिचने तक सब लोग उसका फाइदा मिलता है। पतंग जो की बनने शुरू होती है एक छोटे से एकम और जो बीखती हैं इन बड़े बड़े बाजारों में। ना जाने कितनी लोग इस रुजगारी को प्राप्त करते हैं। फिर कहलो कि कि बर बन रहा मांजे का चर्खा। प्राप्त करते हैं।